नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है IFCI Limited. ये स्टॉक 60.50 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में फ्राइडे को इसने 1.50% का डाउन मूव दिया था। मार्केट कैप हो गई है 15,823 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 71.70% है। बुक वैल्यू 20.60 है। डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं है एंड फेस वैल्यू 10 है। ये स्टॉक 50 डीएमए के नीचे 200 डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है। पीई रेशियो मीडियन से नीचे जा चुके हैं फाइव इयर्स के टाइम स्पैन पे एंड वन मंथ पे भी डाउन है। तो ये बेसिकली एक बहुत अच्छी बात है। पीई काफ़ी अच्छे तरह से करेक्ट हो चुकी है एंड ये लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छी बात है। ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन 99.87% पे है and sales quarter sorry revenue quarter on quarter decrease हुआ था। अभी के लिए आ गए हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, सबसे पहले तो इस स्टॉक का अपनी सपोर्ट वन से नीचे ट्रेड कर रहा है। हैमर बनता हुआ दिखाई दिया है फ्राइडे को एंड हमें जो डाउन मूव मिला था 1.50% का मिला था। सेलर्स का दबाव तो यहाँ पे क्लियरली देखने को मिला है, बट यहाँ पे बायर्स भी एक्टिव हुए हैं, तो ये एक अच्छी बात है। वॉल्यूम की बात करें तो थर्सडे को वॉल्यूम आया था 5.39 मिलियन का एंड फ्राइडे को वॉल्यूम आया 6.35 मिलियन का। तो ये एक अच्छी बात है कि रिवर्सल कैंडल पे हमें थोड़ा सा वॉल्यूम ज़्यादा देखने को मिला है। यहाँ पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात जो मुझे नज़र आई है वो है यहाँ पे रेंज के इंडिकेटर में। तो देखिए ये स्टॉक जो है ना, ये अपनी रेंज में कर चुका है एंटर एंड पहले जब ये रेंज में गया था तो इसने काफ़ी अच्छे मूव दिए थे यहाँ से, तो ये चैनल के चैनल के आसपास ही घूमता रहा था एंड काफ़ी अच्छे मूव दिए थे। तो बेसिकली ये रेंज से इसी इसी पॉइंट के आसपास निकला था, तो इसने मूव दिए थे लगभग 40% के आसपास के मूव दिए थे। तो अभी भी हो सकता है कि हमें कुछ रिवर्सल देखने को मिले एंड इस परसेंटेज के आसपास मूव देखने को मिले। तो पहले तो हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो है यहाँ पे रिवर्सल कैंडल मिलना, कंफर्मेशन कैंडल मिलना। उसके बिना तो आ, मुझे नहीं लगता कि हम यहाँ पे एंट्री बना सकते हैं, क्योंकि रेंज तो ज़रूर बनी है बट हो सकता है कि नीचे भी जाए। हालांकि इसका सपोर्ट टू जो है वो रेंज का भी एज है। तो आ, अभी के लिए मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो कंफर्मेशन कैंडल लेना है। और कंफर्मेशन कैंडल कहाँ का है, 63.25 पे इसका सपोर्ट वन है, उसको ब्रेक करके ये भी रेजिस्टेंस इसकी काफ़ी स्ट्रांग रहेगी जो कि है 63.73 की। तो बेसिकली 64 के आसपास जब ये स्टॉक ट्रेड करेगा, सस्टेन कर जाएगा अच्छे से, तो मुझे लगता है एंट्री बनाई जा सकती है। एक बार वीकली चार्ट पे हम चलते हैं। वीकली चार्ट पे देखिए यहाँ पे हमें इन्वर्टेड हैमर बनता हुआ दिखाई दिया है। सेलर्स का दबाव बहुत स्ट्रॉन्ग देखने को मिला है। एंड वॉल्यूम की बात करें तो लास्ट वीक में 32.43 मिलियन का था, इस वीक में 45.75 मिलियन का है। तो वॉल्यूम तो हमें काफ़ी अच्छा खासा मिला है। एंड लास्ट वीक में हमें जो डाउन मूव मिला था 8.67% का मिला था, इस वीक में 1.56% का ही मिला है। तो ये एक अच्छी बात है कि डाउन मूव हमें थोड़ा कम मिला है, बट सेलर्स का दबाव काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखा है। रिवर्सल यहाँ पे छोटू सा दिखा है बट इतना स्ट्रॉन्ग नहीं दिखा है।
47.76 पे इसकी आरएसआई इस टाइम पे ट्रेड कर रही है। अभी के लिए देखते हैं इसके पास क्या सपोर्ट है क्या नहीं है। तो यहाँ पे ऑफकोर्स सपोर्ट तो इसके पास है, रिवर्सल भी इसको यहाँ पे बनता है। अब देखते हैं कि ये रिवर्सल लेता है नहीं लेता है। वैसे रिवर्सल के चांसेस तो डेली चार्ट वीकली चार्ट दोनों पे बनते हुए नजर आ रहे हैं। अभी के लिए चलते हैं एक बार बीएसई पे। बीएसई पे देखिए एएसएम लॉन्ग टर्म स्टेज वन पे है ये स्टॉक एंड ट्वेंटी ऑफ सितंबर को गया था, तो उम्मीद कर सकते हैं कि नेक्स्ट वीक में शायद ये निकल जाए यहाँ से। ट्वेंटी परसेंट का इसका प्राइस बैंड है एंड न्यूज़ एज सच कोई नहीं है। डिलीवरी परसेंटेज जो है forty three point seven four percent का गया है, तो डिलीवरी परसेंटेज तो मैं बोलूँगी कि अच्छा खासा गया है एंड यहाँ पे रिवर्सल भी स्ट्रॉन्ग मिला है। तो अभी कोई टारगेट नहीं लेके चल रही हूँ, बस इतना ज़रूर बोलूँगी कि सपोर्ट वन से ये सेवेंटी सॉरी सिक्सटी फोर से ऊपर जैसे ही सस्टेन करेगा मुझे लगता है फिर एंट्री बनाई जा सकती है। उसके बाद जो इसका मेजर रेजिस्टेंस आनी है वो है यहाँ पे सिक्सटी नाइन पे। सिक्सटी नाइन पे इसका पिवट है एंड उसके बाद थोड़ा सा ये रेजिस्टेंस जोन है सिक्सटी नाइन से लेके सेवेंटी फोर तक का। ये फाइव रुपीज़ का, फाइव, पाँच, साढ़े पाँच रुपये का ये रेजिस्टेंस जोन, जोन इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ से एक बार निकल जाएगा तो लेट्स सी अब क्या कर सकते हैं। मंडे को किस तरीके का हमें मिलता है। अब फ्राइडे को देखिए यहाँ पे मार्केट भी डाउन थी तो थोड़ा सा उसका भी असर देखने को मिलता है। तो अभी के लिए no target, but yes trading view की टेक्निकल एनालिसिस तो यहाँ पे सेल की है, बट मुझे ये ज़रूर लगता है कि स्टॉप लॉस तो ऑफकोर्स अपना साथ में लेके चलें, बट फ्लक्चुएशन में मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टी एट फिफ्टी नाइन के आसपास फ्लक्चुएट करके, और अगर वहाँ पे दिखा तो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म का काफ़ी मेजर एंट्री पॉइंट हो सकता है कि यहाँ पे बने। रेस्ट अगेन ये सिर्फ मेरी एनालिसिस है, बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन ही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।